YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
भिवानी में एक कार्यक्रम में शरीक होने पहुँचे राज्यसभा सांसद जनरल डीपी वत्स ने कश्मीर में पत्थरबाजी के, के द्वारा जो है सैनिकों पर पत्थर बरसाए जाने के मामले पर यह कहा है कि पत्थरबाजों को गोली से उड़ा देना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत पाक को कई दफा करारी मात दे चुका है। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान टूटने के कगार पर है और वहीं सांसद वत्स ने लोगों को वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाने की सलाह देते हुए ये भी कहा कि ऐसा करने से प्रदेश और देश तरक्की की राह पर जाएगा। उन्होंने कई फैसलों के लिए खाप पंचायतों की सराहना की है और ये भी कहा कि खाप पंचायतों ने कन्या भ्रूण हत्या को रोकने और अंतर्राज्यीय शादियों को बढ़ावा देने का काम किया है। और वहीं फर्जी डिग्रियों के मामले पर उन्होंने कहा कि ई गवर्नेंस आने के बाद अब फौरन ऐसी डिग्रियाँ पकड़ी जा सकेंगी। राज्यसभा सांसद डीपी वत्स ने पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया। साथ ही जम्मू कश्मीर में, खासकर कश्मीर इलाके में कई जगह ऐसा देखा गया है कि जहाँ पर पत्थरबाज पत्थरबाजी करते नजर आते हैं और कई घटनाएँ ऐसी भी सामने आई थी जिनकी तस्वीरें भी सामने आई थी जहाँ पर पत्थरबाजों के द्वारा सैनिकों पर पथराव किया जाता है। उसी पर उन्होंने कड़ा बयान दिया है। उन्होंने ये तक कहा कि गोली से उड़ा देना चाहिए ऐसे व्यक्तियों को जो इस तरह की हरकत करते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भारत बहुत जल्द पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देने वाला है और पाकिस्तान टूट के कगार पर है। और खाप पंचायत के लिए पहले भी डीपी वत्स काफी काम कर चुके हैं, खाप पंचायतों से जुड़े हुए हैं और इसलिए उन्होंने एक बार फिर से खाप पंचायतों के कामों की तारीफ की है। रेवाड़ी पहुँचे जन स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने कहा है कि मौजूदा सरकार के साढ़े तीन साल का कार्यकाल पिछली कांग्रेस सरकार के दस साल के कार्यकाल पर भारी है। वर्तमान सरकार के कार्यकाल में प्रदेश में चहुमुखी विकास हुआ है, जिससे प्रदेश का हर वर्ग सुखी है और खुशहाल है। डॉक्टर बनवारी लाल रविवार को रेवाड़ी जिले के नंगली परसापुर गाँव में बयालीस लाख रुपए की लागत से बनने वाले पशु अस्पताल की आधारशिला रखने पहुँचे थे। इसी दौरान उन्होंने कहा कि इस अस्पताल के बनने से आसपास के दर्जनों गाँव के ग्रामीणों को फायदा होगा। उन्होंने ये भी कहा कि गाँव की पेयजल की जो समस्या है उसका भी हल किया जाएगा। ये भी कहा कि पेयजल व्यवस्था का स्थायी समाधान अब वो करने वाले हैं, उसी की दिशा में काम किया जा रहा है और अगर पानी में फ्लोराइड की मात्रा ज्यादा है तो स्थायी समाधान होने तक अस्थायी तौर पर आरओ की सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी।
तो पशु अस्पताल की आधारशिला रखी है डॉक्टर बनवारी लाल ने और कांग्रेस पर भी यहां पर वार करते नजर आए हैं। उन्होंने तुलना की है अपने कार्यकाल यानी कि बीजेपी के कार्यकाल और कांग्रेस के कार्यकाल की। उन्होंने ये भी कहा कि अभी तक जितने भी काम बीजेपी सरकार ने किए हैं उनकी तुलना अगर कांग्रेस सरकार के 10 साल के कार्यकाल से की जाए तो उस पर भारी पड़ता है बीजेपी सरकार के द्वारा किए गए काम।